So guys आज हम कंपेयर करने वाले हैं एक 5G phone को एक 4G phone से। वेल, दोस्तों ये कैसा कंपैरिजन हुआ? बट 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 जो दोनों का प्राइस है ना वो यहाँ पे एकदम सेम है। पंद्रह हज़ार रुपये का यहाँ पे दोनों ही फ़ोन्स आते हैं। गाइज एक तरफ है हमारे पास Redmi note 10s और दूसरी तरफ हमारे पास Redmi note 11t 5G जो कि मार्केट में लॉन्च हो गया है। इसका बेस वेरिएंट यहाँ पे पंद्रह हज़ार रुपये का Redmi note 11T आता है और साथ में Redmi note 10s भी पंद्रह हज़ार रुपये का आपको अमेज़न पर देखने के लिए मिल जाएगा। तो गाइज इस वीडियो में अगर आप कोई भी फ़ोन लेने जा रहे हैं, दोनों ही फ़ोन्स में कोई एक फ़ोन आप पिक करना चाहते हैं, कंफ्यूज है कि कौन सा फ़ोन हमारे लिए बेस्ट हो सकता है, तो गाइज इस वीडियो में दोनों ही फ़ोन्स को कंपेयर करके, सारी चीज़ें कंपेयर करके आपको बताने वाला हूं कि आपके लिए कौन सा फ़ोन बेस्ट हो सकता है। दोनों ही फ़ोन्स की अलग अलग खासियत है, दोनों ही फ़ोन्स अलग अलग तरह के यूज़र के लिए बनाए गए हैं, दोनों ही फ़ोन अपने अपने यहाँ पे features के साथ आते हैं, अलग अलग features के साथ दोनों ही स्मार्टफोन आते हैं। तो गाइस चलिए फटाफट से फ़ोन को कंपेयर करते हैं और आपको बताते हैं कि आपके लिए कौन सा फ़ोन बेस्ट हो सकता है। तो गाइस वीडियो शुरू करने से पहले guys this is Manish and you watching Technoledge, so let get started. So guys अगर आप Redmi note 10s के लिए पंद्रह हज़ार रुपये पे करते हो यानी कि चौदह हज़ार नौ सौ निन्यानवे, तो यहाँ पे आपको छः जी बी की रैम और चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज आपको देखने के लिए मिल जाती है। वहीं पर सेम यहाँ पे Redmi note 11T को अगर आप पंद्रह हज़ार रुपये पे करते हैं तो यहाँ पे आपको छः जी बी की रैम और चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज आपको दोनों ही स्मार्टफोन में सेम स्टोरेज आपको देखने के लिए मिल जाएगी। गाइज अनबॉक्सिंग करते समय आपको दोनों ही स्मार्टफोन में केस आपको देखने के लिए मिलेगा और दोनों ही स्मार्टफोन में आपको तैंतीस वाट का फास्ट चार्जर देखने के लिए मिलेगा, जिसके साथ आपको U S B to type C cable charging cable आपको देखने के लिए मिल जाएगी। गाइज पोर्ट्स एंड बटन की बात करें तो दोनों ही स्मार्टफोन में सेम पोर्ट्स एंड बटन दिए गए हैं। दोनों smartphone type C charging ports के साथ आते हैं। दोनों स्मार्टफोन में डुअल स्पीकर्स आपको देखने के लिए मिल जाता है। दोनों स्मार्टफोन में आपको आयर ब्लास्टर देखने के लिए मिल जाता है। तो पोर्ट्स एंड बटन के मामले में दोनों स्मार्टफोन में सारी चीजें सेम यहाँ पे दी गई हैं। गाइस यहाँ पे बात करें डिस्प्ले के बारे में तो गाइस यहाँ पे Redmi note 10s में आपको 6.43 इंचेस की full HD plus super AMOLED display आपको देखने के लिए मिल जाती है, जिसमें आपको 60 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट आपको देखने के लिए मिल जाता है और 1100 निट्स की पीक ब्राइटनेस आपको देखने के लिए मिल जाती है Redmi note 10s के डिस्प्ले में। गाइस वहीं बात करें Redmi note 11t 5G के डिस्प्ले के बारे में तो गाइस यहाँ पे आपको स्क्रीन थोड़ी बड़ी मिल जाती है, 6.6 इंचेस का फुल एच डी प्लस आपको डिस्प्ले देखने के लिए मिल जाता है, जिसमें कि जो कि एमोलेड नहीं है, ये यहाँ पे इसकी कमजोरी है। बट यहाँ पे गाइज आपको 90 हर्ट्ज का फास्ट रिफ्रेश रेट आपको देखने के लिए मिल जाता है और गाइज यहाँ पे साथ में आपको 240 का 240 हर्ट्ज का टच सैम्पलिंग रेट आपको देखने के लिए मिल जाता है और इसके यहाँ पे आपको गोरिल्ला ग्लास 3 की डिस्प्ले पर आपको प्रोटेक्शन भी देखने के लिए मिल जाती है गाइज। तो बट यहाँ पे Redmi note 10s में आपको रिफ्रेश रेट यहाँ पे कम देखने के लिए मिलता है गाइज और यहाँ पे बस खाली यहाँ पे इसका जो रिफ्रेश रेट है यहाँ पे सिक्सटी हर्ट्ज रिफ्रेश रेट है और यहाँ पे आपको Redmi note 11T में आपको 90 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट देखने के लिए मिल जाता है। बट यहाँ पे एमोलेड नहीं है, यहाँ पे आपको AMOLED, सुपर AMOLED डिस्प्ले आपको देखने के लिए मिल जाती है। गाइज वहीं पर बात करें यहाँ पे दोनों ही स्मार्टफोन के आपको बैटरी कंपार्टमेंट के बारे में तो दोनों ही स्मार्टफोन में आपको सेम बैटरी देखने के लिए मिल जाती है। पाँच हज़ार एम एच की दोनों स्मार्टफोन में आपको batteries lithium ion polymer batteries आपको देखने के लिए मिल जाती है। गाइज बात करें दोनों स्मार्टफोन के स्पेक्स के बारे में तो गाइज यहाँ पे स्पेक्स यहाँ पे Redmi note 10s के बारे में बात करें तो यहाँ पे आपको MediaTek Helio G90 फाइव प्रोसेसर आपको देखने के लिए मिल जाता है और वहीं पर साथ में आपको यहाँ पर U F S two point two का सपोर्ट देखने के लिए मिल जाता है, जो कि इसकी जो रैम स्टोरेज है यहाँ पे U F S two point two support करती है। और यहाँ पे आपको stereo speakers I P fifty three rated यहाँ पे स्प्लैश प्रूफ और ये डस्ट प्रूफ ये फ़ोन है Redmi note 10s। और साथ में जितनी सारी चीज़ें यहाँ पे हैं वही सारी चीज़ें यहाँ पे भी दी गई हैं। बट यहाँ पे MediaTek Dimensity eight hundred ten five G processor यहाँ पे यूज़ किया गया है, जो कि सिक्स नैनोमीटर टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है, जो कि अभी हाल ही में यहाँ पे लगभग सभी फ़ोन जितने भी फाइव जी आ रहे हैं वो मीडियाटेक डायमेंसिटी 810 के साथ ही आ रहे हैं। तो गाइज यहाँ पे आपको, यहाँ पर भी आपको U F S two point two का सपोर्ट देखने के लिए मिल जाता है। I P fifty three rating यानी कि आपको स्प्लैश प्रूफ और डस्ट प्रूफ आपको ये फ़ोन देखने के लिए मिल जाता है। दोनों स्मार्टफोन का जो प्रोसेसर है, दोनों स्मार्टफोन का जो प्रोसेसर है काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। दोनों स्मार्टफोन के प्रोसेसर में कोई भी यहाँ पे कंपैरिजन नहीं है, दोनों स्मार्टफोन का प्रोसेसर एकदम बेस्ट है। बट गाइज यहाँ पे जो Redmi note 11T का प्रोसेसर है थोड़ा ज़्यादा अच्छा है, लेटेस्ट है और सिक्स नैनोमीटर टेक्नोलॉजी पर बेस्ड है। हीलियो जी नाइन्टी फाइव भी यहाँ पे किसी से कम अच्छा नहीं है, बट यहाँ पे Helio G ninety five four G processor है, थोड़ा पुराना हो गया है। बट यहाँ पे Redmi 11T में जो प्रोसेसर आपको मिलता है 810, ये थोड़ा ज़्यादा लेटेस्ट है और ज़्यादा अच्छा है और फाइव जी भी है। सो गाइस दोनों स्मार्टफोन में आपको जो परफॉर्मेंस है वो यहाँ पे से बहुत ज़्यादा यहाँ पे डिफरेंस आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। बट गाइस यहाँ पे जो Redmi note 11T है, यहाँ ये 5G processor है, तो यहाँ पे आपको 5G का ही सपोर्ट आपको देखने के लिए मिल जाएगा। और दोनों स्मार्टफोन की जो परफॉर्मेंस है वो एकदम सेम ही रहने वाली है। दोनों का अंतुतु स्कोर लगभग साढ़े तीन लाख के आसपास यहाँ पे रहता है। सो गाइस बात करें दोनों स्मार्टफोन के ओएस के बारे में, तो गाइस यहाँ पे Redmi note 10s में आपको out of the box M I U I twelve आपको देखने के लिए मिल जाए, जो कि यहाँ पे एंड्रॉयड 11 पर बेस्ड है। बट गाइज यहाँ पे जो Redmi note 11T 5G है, यहाँ पे आपको out of the box M I U I twelve point five आपको देखने के लिए मिलता है, जो कि एंड्रॉयड 11 पर बेस्ड है। तो ओ एस के बारे में यहाँ पे थोड़ा सा एक जनरेशन यहाँ पे पीछे है Redmi note 10s। तो गाइज बात करें कैमरा डिपार्टमेंट के बारे में, तो गाइज यहाँ पे Redmi note 10s में आपको चौंसठ मेगापिक्सल का मेन कैमरा, आठ मेगापिक्सल का यहाँ पे आपको टेलीफोटो यहाँ पे देखने के लिए मिल जाता है, दो मेगापिक्सल का वाइड एंगल और दो मेगापिक्सल का डेप्थ सेंसर आपको देखने के लिए मिल जाता है रियर में। और साथ में आपको एक एलईडी फ्लैश देखने के लिए मिल जाती है। और सामने फ्रंट में आपको एक कैमरा देखने के लिए मिल जाता है तेरह मेगापिक्सल का। और वहीं पर बात करें गाइज Redmi note 11T के बारे में, तो गाइज यहाँ पर आपको बैक साइड में 50 मेगापिक्सल का एक कैमरा और 8 मेगापिक्सल का एक wide angle, ultra wide angle यहाँ पे आपको कैमरा देखने के लिए मिल जाता है, जो कि इसके बैक साइड में यहाँ पे आपको दो ही कैमरा देखने के लिए मिल जाते हैं और साथ में एक एलईडी फ्लैश भी आता है। गाइज यहाँ पे फ्रंट कैमरे की बात करें Redmi note 11T के बारे में, तो यहाँ पे आपको 16 मेगापिक्सल का एक कैमरा आपको देखने के लिए मिल जाता है। सो गाइज अगर आपको कैमरा अच्छा चाहिए, कैमरा की परफॉर्मेंस अच्छी चाहिए, तो आपको Redmi note 10s ही कंसीडर करना चाहिए, because यहाँ पे आपको काफ़ी ज़्यादा अच्छा कैमरा आपको देखने के लिए मिल रहा है। सो गाइस बात करें सेंसर्स के बारे में, दोनों स्मार्टफोन में आपको सेम चीज़ें देखने के लिए मिल जाती हैं। दोनों स्मार्टफोन में आपको साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट आपको देखने के लिए मिल जाता है।
तो सेंसर में यहाँ पे कोई भी ज़्यादा डिफरेंस यहाँ पे आपको देखने के लिए नहीं मिलेगा। सो गाइस अब बात करें यहाँ पे कनेक्टिविटी के बारे में, तो दोनों स्मार्टफोन में ब्लूटूथ वर्जन 5.0 आपको देखने के लिए मिल जाता है और यहाँ पे Redmi note 10s में आपको 2G, 3G, 4G VoLTE का सपोर्ट आपको देखने के लिए मिल जाता है। बट यहाँ पे Redmi note 11T में आपको 2G, 3G, 4G, 5G का भी सपोर्ट यहाँ पे आपको देखने के लिए मिल जाता है। बट यहाँ पे दोनों का प्राइस यहाँ पे सेम है, पंद्रह हज़ार रुपये का दोनों स्मार्टफोन आता है। बट यहाँ पे आपको 5G का सपोर्ट यहाँ पे आपको Redmi note 11T में आपको देखने के लिए मिलेगा। सो गाइस बात करें कौन सा Phone आपको लेना चाहिए, तो गाइस आपको सबसे पहले ये चीज़ देखनी चाहिए कि किस स्मार्टफोन में आपको आपकी मेन ज़रूरत की चीज़ें पूरी हो रही हैं। जो स्मार्टफोन आपकी मेन ज़रूरत की चीज़ों को फुलफिल कर सकता है आप उसी स्मार्टफोन को यहाँ पे ले सकते हैं। गाइस अगर आप 5G लेना चाहते हैं तो आप Redmi note 11T के साथ आप जा सकते हैं। अगर आप 4G Phone लेना चाहते हैं विथ फुल फीचर्स के साथ आपको Phone चाहिए, Phone में 5G हो या ना हो लेकिन फीचर आपके लिए ज़्यादा मैटर करता है, तो Redmi note 10s आपके लिए ज़्यादा बेटर हो सकता है। बट गाइज आपको अगर 5G smartphone चाहिए तो आपके लिए Redmi note 11T अच्छा हो सकता है, because यहाँ पे आपको 5G का सपोर्ट देखने के लिए मिलेगा। बट यहाँ पे आपको जो डिस्प्ले है, जो भी कैमराज हैं वो उतने अच्छे देखने के लिए नहीं मिलेंगे जितने कि Redmi note 10s में आपको देखने के लिए मिलेंगे। गाइज अगर आप पर्सनली अगर आप ये सोच रहे हैं अगर आपको एक साल तक Phone चलाना है, हालांकि इंडिया में एक साल के पहले 5G लॉन्च नहीं होगा। गाइज अगर आपको Phone एक साल या फिर डेढ़ साल के लिए यूज़ करना है तो आप Redmi note 10s की तरफ जा सकते हो। इंडिया में अभी 5G आया भी नहीं है, 5G स्मार्टफोन आप लेके क्या करोगे। अगर आपको Phone पाँच से छः साल के लिए चाहिए या फिर आपको ज़्यादा लॉन्ग टर्म के लिए चाहिए तो आप Redmi note 11t 5G को यहाँ पे कंसीडर कर सकते हैं। ये 5G Phone है तो आपको यहाँ इंडिया में इन फ्यूचर अगर मान लीजिए एक साल के बाद 5G आ जाता है तो आपको एसेस करने का 5G मौका मिल जाएगा। तो गाइज ये आप खुद अपने आप पे डिपेंड कर सकते हो, जिस हिसाब से आप सोचते हो उस हिसाब से आप अपना Phone कंसीडर यहाँ पे कर सकते हो। मेरा जो ओपिनियन था मैंने आपको बता दिया। तो गाइज यार वीडियो कैसा लगा वीडियो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा, और वैसे आप कौन सा Phone लेना चाहते हैं मुझे कमेंट में जरूर बताइएगा। तो गाइस चलिए इस वीडियो में इतना, मिलते हैं अगले वीडियो में अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बाय बाय, टाटा।